Hello everyone, welcome back to my YouTube channel again. मेरे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, मार्केट इस वक्त जो है वो साइडवेज में थोड़ा सा चल रही है, थोड़ा सा वोलेटाइल हो रही है। मार्केट को पता नहीं लग रहा कि ऊपर जाना है कि नीचे जाना है, तो काफ़ी कन्फ्यूजन सी चल रही है मार्केट में। यूएस में रिसेशन का डर जो है वो अभी भी बना हुआ है एंड कुछ लोग तो ये भी बोल रहे हैं कि यूएस में ऑलरेडी रिसेशन चल रहा है, बट जो गवर्नमेंट है वो इसको डाटा अच्छे से प्रेजेंट नहीं कर रही है, उसको रिसेशन का नाम नहीं दे रही है। बट अगर इस बीच में हम देखें तो कुछ स्टॉक हैं वो बहुत अच्छे से रैली कर रहे हैं। अगेन उनमें से मैं एक स्टॉक की बात करूं तो मेरा फेवरेट CDSL। अगर आप लोग मेरी वीडियोस देखते रहते हो तो मैं ये स्टॉक तब भी चीख चीख के बोला था, बहुत अच्छा फंडामेंटल स्टॉक है जब ये नौ सौ रुपये के आसपास था। आज इसने सत्रह सौ अस्सी रुपये का जो अपना न्यू लाइफ टाइम हाई बनाया है। और गाइज मैं आशा करता हूँ कि ये इसी अकॉर्डिंग बढ़ता रहेगा और हमें एक अच्छा प्रॉफिट देता रहेगा। तो इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो बाकी मार्केट की वो थोड़ी सी वोलेटाइल ही चल रही है। उस कहीं ना कहीं हम सभी कंफ्यूजन में बैठे हैं कि अभी और परचेज़ करें या नहीं। तो अगर गाइज अभी भी आप परचेज़ में परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं एक सलाह दूंगा कि हाँ, आप परचेजिंग करते रहिए, बट आप बल्क बाय मत कीजिए। सो सपोज अगर आपके पास इस वक्त एक लाख या दो लाख रुपए हैं मार्केट में लगाने के लिए तो ऑल इन मत कीजिए। आप तकरीबन फिफ्टी परसेंट पैसा मार्केट में डाल सकते हैं और उसके बाद फिफ्टी परसेंट पैसा ही अपने पास एज अ कैश रख सकते हैं कि अगर मार्केट थोड़ा सा वॉलेटाइल होके हमें चार पाँच परसेंट की अपॉर्चुनिटी देती है तो उसका कंप्लीट फ़ायदा आप उठा सकते हैं। अगर मैं बात करूं इसके अलावा तो मार्केट रैली भी कर सकती है यहाँ से, और बड़ी बात नहीं है कि ये बीस हज़ार दो सौ का जो पुराना लेवल है उसको पार कर जाए और ऑल टाइम न्यू हाई बना दे। तो गाइज इस वक्त के पर्सपेक्टिव से जो है मार्केट वो मुझे पर्सनली बहुत वॉलेटाइल लग रही है। मैं अभी थोड़ा सा बंच ऑफ कैश पे बैठा हुआ हूँ कि अगर मार्केट में मुझे एवरेज आउट करने का मौका मिलता है तो वो मैं बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा। बट इसके अलावा अगर मैं लार्ज कैप स्टॉक्स में कई चीज़ों की बात करूँ तो कुछ स्टॉक्स अभी भी ऐसे लार्ज कैप में पड़े हुए हैं में अपसाइड पोटेंशियल गोइंग फर्दर हमें काफ़ी ज़्यादा दिख सकता है। इसमें से जो फाइनेंस स्टॉक है वो अगेन बहुत ज़्यादा अच्छे स्टॉक्स पड़े हुए हैं, बहुत ही अच्छे अट्रैक्टिव प्राइजेस पे। और गाइज मैं ये बात कर रहा हूँ उन बैंक्स के बारे में या उन कंपनीज के बारे में जो बहुत ही लार्ज कैप है, जिनमें रिस्क जो है वो बहुत कम है। इनकी जो वैल्यूएशन है इस वक्त बहुत अच्छी वैल्यूएशन चल रही है। मैं अपने पिछले स्टॉक्स पिछले वीडियोस में इन स्टॉक्स के बारे में डिस्कशन भी की थी और अभी जो मैं बाय कर रहा हूँ वो है hdfc bank और icici bank. ये दो स्टॉक्स हैं जो इस वक्त मुझे लग रहा है कि आगे जाके हमें आने वाले एक साल में या मैक्सिमम डेढ़ या दो साल में एक अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। तो उस अकॉर्डिंग मैं इन स्टॉक्स को बाय कर रहा हूँ। अगर नीचे आते हैं तो वो मुझे एक एवरेज करने का मौका मिल जाता है।
तो इसी के साथ गाइज आपको भी कोई ना कोई स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी। मार्केट में स्ट्रेटेजी बनाने के साथ साथ, बाय करने के साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप बाय करते वक्त अपना सेल प्राइस भी दिमाग में रखें। क्या होता है, बहुत से लोग जब हम बाय करते हैं ना तो हम बाय करते हैं buy and forget the stock. नहीं, ऐसे नहीं चलेगा। आप बाय कीजिए, आप पाँच या दस परसेंट का जो इनिशियल उसमें टारगेट है आप अचीव करना चाहते हैं वो लगाइए और लगा के रख दीजिएगा। इस जब भी टारगेट हिट होगा वो उतने पैसे आपको मिल जाएंगे, उतना प्रॉफिट आपको हो जाएगा। अगर प्रॉफिट में रहना है तो ये सबसे बढ़िया तरीका है। इसके अलावा और भी बहुत से सिनेरियोज है जो आप इंक्लूड कर सकते हो। अगर आप ज़ेरोधा ऐप यूज़ करते हो तो वहाँ पे आपको पता है जीटीटी ऑर्डर करके हम एक बना सकते हैं। जीटीटी मतलब गुड गुड टिल ट्रेड। तो उससे क्या है, अगर सपोज आपने कोई बैंक का स्टॉक बाय करना है या कोई भी स्टॉक बाय करना है, सपोज एचडीएफसी की हम एग्जांपल ले लेते हैं, उसका स्टॉक अगर बाय करना है ना आपने, तो आप लगा सकते हैं कि भाई जब फोर्टीन फिफ्टी का रेट आए तो अपने आप ये बाय कर ले स्टॉक, या अगर फिफ्टीन फिफ्टी का रेट आए तो अपने आप सेल कर ले। तो ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ हमें आजकल जो हमारे प्लेटफॉर्म है बहुत ही ज़्यादा दे रहे हैं, जो कि बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी लेके आता है। और ऐसे बैंक्स के बारे में, ऐसे बिजनेसेस के बारे में अपने आप को श्योर करना, अपने आप को बैक करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है जब ये नीचे जाते हैं। अभी गाइज मैं अगेन इस वीडियो में पहले ही बोल चुका हूँ, मैं बैंकिंग स्टॉक में हैवीली इन्वेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लेवल्स पे वो अभी हैं और आने वाले कुछ टाइम में वो एक अच्छा ब्रेकआउट दे सकते हैं, जिससे अच्छा खासा portfolio हमारा बढ़ सकता है। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.